स्वागर थे जी स्वागर थे भारत माता की भारत माता की भारत माता की तुहां सारे यां हमीरपूर आले यां जो मेरा प्रणाम अज मिंजो तुहां सारे यां लोकां दा आसिरवार लेने दा मोका मिल्या या मिंजो दाई बड़े ही सोभागरी गल्हाई मेरा तुहां सारे यां जो एक बारी फिर हत्ता जोडी करी प्रणाम गौरी शंकर भगवान गसोता महदेव बिलासपोर, उना, कांगडा अभी नंदन करता हूं, साथ्यों आपने हमारे लिए इतना समय निकाला, हम सभी सुजहानपूर के लोगों के, इमाचल के लोगों के बहुत- साथ्यों, एक कायरकर्ता के रूप में अनेक बार इस पूर एक शेत्र में मुझे ब्रह्मन करने का यहां को समझना, यहां की समस्याओं को समझना यहां की शक्ती को समझना अनेक परिवारों के साथ उठना, बैटना यहने मेरे जीवन का एक क्रम था कि मेरा सोभागी रहा, गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में भी यही पर इसी चौगान में मुझे आपके आशिरवाद प्राप्त करने का उसर मिला था अभी प्रधान सेवक के रूप में फिर एक बार आपसे आशिरवार लेने आया हूँ हमिरपूर की यादे अंगिनत यादे हैं लेकिन अणू में जो पंडीतादी हट्टी है वहां की बेसं की बर्फी उसके मिठास कौन भूल सकता है भाई मुझे इतने साल हिमाचल में आप लोगों की बीच बहुत कुछ सीखने का मिला है अनेक लोगों के साथ जमीन पे काम करने का मोका मिला और आज जब मैं यहां आया हूँ तो भाई प्रमीन शर्मा की आदाना बहुत स्वाभाविग है अने एक वर्षों तक प्रमीन के साथ काम किया और उन्हांने तो हमीरपूर के विकास के लिए भी कितना काम किया था अब से कुछ मेने पहले ही हम सब को छोड़ के चले गए बहाज हमीरपूर आया हूँ तो उन्हें भाव भी निसरत धांजली भी अर्पिप करता हूँ भाई और बहनो जितना मैं हमाचल को जानता हूं यहां के लोगों को जानता हूं यह कह सकता हूँ कि इस बार हमाचल के लोग खुद ही ये चुनाव लड़ रहे हैं खुद ही चुनाव का नेतू तो कर रहे हैं और दुबारा जैराम जी की सरकार बनाने का यहां हिमाचल की जनता ने फैसला कर लिया है भाइयो बेनो हिमाचल में ऐसा नहीं हुआ ठीक हम यह भी जानते है कि हिमाचल के खून में ही नया इतिहास बनाना है इसलिए हिमाचल में इस बार भाजपा की सरकार की बापसी भीता है और डेवल इंजीन की सरकार का तेज गती से दोड़ना भीता है साथियों आपने इतने वर्षों के सासन में कॉंग्रेस ने जिस तरह हिमाचल के साथ विश्वास घात किया है जो चल किया है उसके सबसे बड़े भुक्तभोगी हिमाचल के ही लोग है कॉंग्रेस ने हिमाचल को हर बुनियादी चीज के लिए तरसा दिया था वही भाजपा है जिसने हिमाचल के हर घर घर को बुनियादी सुविदाओं से जोड़ने के लिए दिन रात इमानदारी से प्रयास किया है इस वज़े से आज हिमाचल के लोग पूरे देश के लोग भाजपा पर इतना विश्वास करते हैं भाजपा पर देश का ये भरोसा लगातार मजबूत होता जा रहा है अभी दो-तिन दिन पहले ही देश के कुछ राज्यों में उपचुनाव के परणाम आए है आपने देखा होगा कि जहां कभी भाजपा को बहुत कमजोर माना जाता था वहां भी लोगों ने कमल का फूल बढ़ चड़ करके खिला दिया है लेकिन कॉंग्रेस जहां बहुत ताकतवर होती थी सरकार में होती थी या तो कभी मुख्ध विपक्षिदल होती थी वहां की कॉंग्रेस की थिती दीनों दीन बिगड़ती ही जा रही है जो खेत्र कभी कॉंग्रेस का घड़ माने जाते थे वहां से कॉंग्रेस का पूरी तरह से सफाया हो गया है ओड़ी सा जितना बड़ा राज्य कॉंग्रेस गायब तेलंगना कॉंग्रेस साफ यूपी बिहार ने तो बहुत पहले ही कॉंग्रेस को बिदा कर दी इसकी बज़े है कॉंग्रेस द्वारा खुद को इश्वर रुपी जनता जदादन से भी वो अपने आपको बड़े सहनसा मानते हैं बड़े मानते हैं उससी का यह नतीजा है कि जनता लगातार उनको सजा दे रही है और आज हिमाचल के लोग भी कॉंग्रेस को भली भाती समझ चुके हैं जान चुके हैं कॉंग्रेस को लगता है कि हमाचल हमेशा पांच साल उसके पांच साल मेरे वाले फॉर्मूले पर ही चलेगा पांच साल मैं मौच करो पांच साल तुम करो फिर मैं पांच साल के बाद आ जाओंगा यही फॉर्मूला लेकर के चले और इसलिए कॉंग्रेस के नेता हिमाचल की हिमाचल के लोगों की कोई परवा नहीं करते हैं कॉंग्रेस को लोगों को लगता है कि कोई काम नहीं करेंगे तो भी पांच साल के बाद तो लोग लाने ही वाले हैं वापस आई जाएंगे आप मुझे बताईए साथियों कॉंग्रेस यहाँ पिछले पांच साल से विपख्ष की भुमिका में है लेकिन इस दौरान दिल्ली से कॉंग्रेस के ओल इंडिया लीडर लोगसभाद चुनाव के प्रचार को छोड़ करके क्या कभी आपका हाल पूछने के लिए आये थे क्या कभी आये थे क्या कभी आपका हाल जानने के लिए आये थे कभी कोई मुसिबत आई तो वो आपके पास आये थे भाईयो बहनो जरा पांच साल का हिसाम निकालिये लोगसभा में राजसभा में हिमाचल से जुड़े कोई विशय आये हो हिमाचल के लिए आवाज उठाई हो किसी कॉंग्रेसी ने ऐसी कोई घटना अपने सुनी है क्या भाईयो बहनो आपकी चिंता इनको पांच वर्सों तक इसलिए नहीं आई क्योंकि इनको भरोसा था कि हिमाचल तो पांच साल के बाद कुर्सी दे ही देता है महनत करने की क्या जरूते हैं लोगों की परवा करने क्या जरूते हैं रिवाज है काम हो जाएगा भाईयो बहनो जो विपक्ष तक का काम जिम्मेवरी नहीं से निवा सकते हैं विपक्ष के नाते आपके सबानों को ले करके जो हलते भी नहीं है वे असरकार में आने के बाद आपके लिए क्या करेंगे भाईयो ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं क्या इसलिए अब हिमाचल के लोगों ने भी ठान लिया है कि अब तो कॉंग्रेस को हिमाचल से विस्तरा बोरिया उठा करके निकालना ही पड़ेगा आज ये देव भूमी पुकार रही है आज ये देव भूमी कह रही है भाजबा को बिर्वापत लाएंगे हर बुद्ध पर कमल खिलाएंगे भाई और बहनों आज आप से बात करते हुए मैं छेत्रे की विर्माताओं के योगदान को भी नमन करता हूँ यहां से तो हमारे उमीदवार खुदी फोजी है उन्होंने राष्ट रक्षा के लिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया और मुझे अच्छा लगा कि मैं अभी आया हेलिकॉप्टर से यहां तो मुझे वीर जवानों के साथ नमस्ते करने का मोका मिल गया और बहुत बड़ी तादाज मैं मेरे फोजी भाई बेनों को देख करके क्योंकि मैं तो हर दिवाली उनके बीच मनाता हूं भाई ये बेनों ये वीर संतानों को जन्म देने वाली वीर माताओं का कर तो शायद ही कोई चुका सकता है लेकिन सेवा का अउसर जब जब मिला भाजपाने कोई कसर नहीं छोड़ी है अभी मैं करगिल गया था दिवाली मनाने के लिए तो मैं हराम था मैं वर धुमल जी करगिल गये थे करगिल लड़ाई के समय उस समय के सारी फोटू की प्रदर्शनी लगाई थी वहां के लोगों ने और वहां जो आज जो जबान है उनको भी यो पुरानी बात याद थी कि दुमल जी और मोदी जी हमारे बीच में युद्ध के मैदान के समय आये थे और मुझे आद है उस समय हमारा यहां का युवां मोर्चा के अध्यक्षिव रुप में हमारे जैराम जी थे और हमारा विनोठाकूर वो मामंत्री था युवां मोर्चा ने तब करगिल के शहीदों के जीवन को समर्पीत हमारी का भी निकाली थी भाजपा की यही विश्थेस्ता है भाजपा की ताकत चाहे कितनी भी रही हो हमारे लिए खुच से बड़ा दल है और दल से बड़ा देश है साथियों हमीरपूर के हमारे इस शेत्र में तो फोजी परिवारों का बाहुल्य है हमारे ये परिवार बहुत करीब से जानते हैं कि कॉंग्रेस का इतिहास किस तरह बड़ी बड़ी बांता और जूठी गारंटियों का रहा है यही कॉंग्रेस हैं जिसके राज में हमारे फोजीों के पास परियाप्त बुलेट टूप जेकेट भी नहीं हुआ करते थे यही कॉंग्रेस हैं जिसके राज में हमारे फोजीों के पास बर्फ में इस्तिमाल होने वाले अच्छे जूते तक नहीं थे यही कॉंग्रेस हैं जिसके राज में बॉर्डर पर सडके नहीं बनाई जाती थी बॉर्डर पर बसे गाउं को मुल्च सुविधाओं से मंचित रखा जाता था यही कॉंग्रेस हैं जिसने फोजियों को बन रैंक बन पेंशन के नाम पर 40 साल तक लगाता दोखा दिया 40 साल तक चुनाओं के पंदय पहले कोई भी वादा करने में वो जिजकते नहीं है कुछ भी वादा कर दो अभी भी कर रहे हैं देर सारे वादे कर रहे हैं आप याँ तो करिए भाईयों बहनों मैंने हिमाचल के फोजी परिवारों को वचन दिया था कि चाहे कुछ भी हो बन रेंक बन पैंशन हम लागू करके रहेंगे और हमने ना सिर्फ बन रेंक बन पैंशन को लागू किया बलकि इसका एडियर भी पूरे संमान के साथ दिया आज आप जानकर हरान रह जाओगे कि one rank one pension की बज़े से अब तक लगबग साथ हजार करोड रुपिया देश पर के हमारे फोजी परिवारों के खाते में गए और यह अतीरिक तराशी गई है और साथियों आपको ये भी नहीं बुलना है कि यहीं कॉंग्रेस है जिसके नेता आर्मी चिफ का अपमान करते हैं फोज के लोगों की तुलना गुंडों से करते हैं कि यहीं कॉंग्रेस हैं जिसके नेता सर्जिकल स्ट्राइग पर सवाल उठाते हैं हमारे वीर बेटे बेटियों के शवर्यों को कटगरे में खड़ा करते हैं भाईयों और बैनों भाजपा के सरकार के लिए देश की सुरक्षा और सैनों को किस रुक्षा सर्वो परी है इसलिए आज देश में ही आधुनिक अस्त्र सस्त्र निर्मान किया जा रहा है कॉंग्रेस ने रक्षा गोटालों का जो तावर तरीका बना दिया था उसको बड़ला गया है अब तो बेटियों के लिए भी तीनों सेदाओं के हर मोर्चे भी उसको भी आपने खोल खोल दिया है यहां तो पांस ही सैनी शूल भी है हम सैनी स्कूलों की संग्या भी बढ़ा रहे हैं और इनमें बेटियों को भी दाखिल लिला मिल रहा है हमारी सरकार पुलिस फोर्स और केंद्रिय सुरक्षावलों में भी बेटियों को बहुत प्रोच्छान दे रही है मैं एक और आकड़ा दूँगा बहुत धरुद्यार जान से सुनिएगा आजादी के बाद 2014 तक देश में पुलिस सेवा में लगबग एक लाख बेटिया थी यहने इतने सालों में एक लाख बेटिया है हमने बीते आट साल में यह संख्या लगबग सबाद दो लाख हो चुकी है सबाद दो लाख यहने दो गुरी से भी ज़्यादा इसी प्रकार केंद्रिये बलों में भी बेटियों की भागेदारी सत्रह हजार से बढ़कर के 35,000 से ज़्यादा हो चुकी है और यह लगातार बढ़ रही है साल्टियों बीते आठ वर्षों में महिलाओं के सुविदा बेटियों की बढ़ाई और कमाई के लिए केंद्र सरकार ने लगातार काम किया है इन्हें अब हिमाचल भाजपा नई बुलंदी दे रही है आपने देखा होगा कि भाजपान ने महिलाओं के लिए इस बार एक अलग संकल पर पत्र जारी किया है और इसके लिए मैं हिमाचल बीजेपी को बढ़ाई देता हूँ इसमें बेटियों की पढ़ाई लिखाई से लेकर हर प्रकार की सुक्स विजा को बढ़ावा देने का रूर्मेप है यह दिखाता है कि भाजपान महिलाओं की समस्याओं और उनसे जुड़े विश्यों को लेकर कितनी प्रतिबद्द है माता और बेटियों के लिए ऐसे काम तब किये जाते हैं जब मन में सेवा का भाव होता है माता और बेटियों की समस्याओं का ऐसास होता है अज पी एम आवास की घर महिलाओं को हिस्तेदारी देने वाली भाजपा है रसोई के दुए से घर को मुक्त कर गैस करेक्शन देने वाली भाजपा है हर गर नल से जल देने का ब्यान चलाने वाली भाजपा है गर गर सोचाले की सुविधा बनाने वाली भाजपा है गर गर सोभाके का बिजली करेक्शन पहुचाने वाली भाजपा है कोरोना के इस मुश्किल समय में हर गरीब को मुप्त अनाज देने वाली भी वाज पाई है भावियो भेनो मेरा पुरा विश्वास है देश में जो भी छोटे राज्य है जो हिमालाई राज्य है उन सब के लिए हिमाचल प्रदेश अग्रिम पंक्ति का रोल मोडल बन सकता है विकास के मामले में, तुरिजम के मामले में, हिमाचल सभी छोटे राज्यों के लिए नई प्रेणा बन सकता है पहडी राज्यों में जो कनेक्टिविडी होती है, रोड, रेल, रोपे, इन सब चीजों में, हिमाचल प्रदेश एक रोल मोडल के रुपे आगे बढ़ सकता है और हम उसी तरफ पिछले पांच साले लगाता ले जा रहे हैं, और आने वाले पांच सालों में, यह चीज़े हम सिद्ध करकर करके रहेंगे, यह में आपको भी स्वाद दिला रहे हैं जिस तरह से राष्ट रक्षा में हिमाचल प्रदेश अगरिम पंक्ती में खड़ा रहता है, उसी तरह से विकास के मामले में भी उसे अगरिम पंक्ती में खड़ा होना है हमें हिमाचल को पुरे देश के लिए एक रोल मॉडल के रुप में विक्सित कर रहा है पिछले पांच वर्षों में दिल्ली और हिमाचल में भाजबा की डबल इंजिन सरकार ने इसी दिशा में प्रयास किया है उना में ट्रिपल आईटी हमीरपुर में नाईटी बिलासपुर में हाइड्रो एलेक्रिकल कॉलेज और देहरामा केंद्री विश्विदाल है बिलासपुर में एम्स बन गया है और हमें हमीरपुर में मेडिकल कॉलेज है यानि सिक्षा हो या स्वास्त डबल एंजिन से डबल विकास हो रहा है यही नहीं इंट्रास्टेक्टर और इंवेस्टमेंट के मामले में भी डबल लाव हिमाचल को मिला है देश पे सिर्फ तीन राज्यों को बल्क ड्रग पार्क के लिए चुना गया है इस में से एक यह मेरा हिमाचल है और यह भी हमीरपूर संसद ये खेत्र में बन रहा है धौला सिद्ध प्रोजेक्ट बनने से यहां बिजली तो बनेगी रोजगार भी बढ़ेंगे और किसानों पसुपालों को कमाई भी बढ़ेंगी यहां रेज डेट पर के विस्तार में हजारों करोड रुपे के अंजर सकाल लगा रही है देश की चोथी चोथी बंदे भारत ट्रेन भी हिमाचल को ही मिली है सिमला, बिलाजपूर, हमिरपूर, मटोर यह हाइवे पर ही लगबाग आठ हजार करोड रुपे का काम हो रहा है यह विकास सबके सामने प्रत्रक्ष है लेकिन हिमाचल के लोगों को एक बात हमेशा याद रखनी है कॉंग्रेस को विकास के कारियों से दुश्वनी है, इसलिए वो इन सारे कारियों को रोकना चाहती है जैसे रोड, 2014 से 2017, दिल्ली में हमारी सरकार बन चुकी थी आमें में आशिरवाद दे चुके थे लेकि हिमाचल ने जितने रोडे अटका सकते से अटकाने की कोशिश की ताकि दिल्ली से जो विकास का प्रवाह याँ आए, वो हिमाचल में नहीं जाना चाहिए और उन्होंने हिमाचल का बुरा कड़े का काम किया वो कहावत है ना चल दे घराटा मंज गटा पाना कॉंगरिस भी हिमाचल में विकास के घराट की चक्की को रोकना चाहती है इसलिए वो पुराना राजनितिक रिवाज बनाए रखना चाहती है भायो बहनों मैं हिमाचल के लोगों से पूछना चाहता हूँ आप जवाब देंगे ये रिवाज बदलना है कि नहीं बदलना है ये रिवाज बदलना है कि नहीं बदलना है भायो बहनों मैं जहां भी गया हूँ हिमाचल में पिछले दिनों जहां भी जाने का मुझे मौका मिला है मैंने ये निजाद मिजाद देखा है मैंने हिमाचल की जनता का संकल पर देखा है और हिमाचल के लोगों के समझ आ गया है कि ये अदला बर्लिली ने हिमाचल को बरबात करके रखा है अब तो दुबारा काम देंगे और हिसाब भी मांगेंगे आप दुबारा हमें काम दीजिए हमसे हिसाब मांगे आप रिवाज बदलना का ताई करके बैटे हैं हम आपकी विकास की यात्रा को आगे बढ़ाने का निरने करके बैटे हैं जात्यों आज हमाचल विदान सबाव चुराओं मैं ये मेरी आखरी सबाव है इस सुनाव मैं अब मेरा कोई सारवजेनिक कारकम के लिए सबाव नहीं बचा है लेकिन आप जुरूर एक बात याद रखेंगे कॉंग्रेस स्वभाव से स्वभाव से विकास की दुश्मन है वो लोगों को मुसिबत में जीने के लिए मजबूरी में जीने के लिए हमेशा सोते है ताकि उनक्यों जरूरत पड़ जाए बाजपाई है जो हिमाचल को विकास के नई उचाई पर ले जा सकती है इसलिए इस बार हिमाचल में भाजपा सरकार की बापस से जरूरी है और आप तो जानते हैं कोई देश का प्रधान मंत्री अगर हिमाचल की हर छोटी मुटी बातों से परिचित हो यहां की हर पहडियों से परिचित हो यहां के रास्तों से परिचित हो यहां से लोगों से परिचित हो तो दिल्ली में बैट कर को आपके काम आएगा और नहीं आएगा आपका विश्वात बढ़ेगा और नहीं बढ़ेगा अब मैं तो दिल्ली में हूँ ही अगर यहां मेरे अनुकुल लोग होंगे तो मैं ज़्यादा काम कर पाऊंगा अगर ने कर पाऊंगा सीदी सीदी हिसाब है जी और इसलिए दिल्ली का फाइदा भी लेना है तो हिमाचल में भी बीजेपी के सरकार को बनाना है ताकि डबल फाइदा मिल जाए मेरा आप चागर है बारा नमंबर को हर बूत में हर वोट कमल के फूल पर ही पढ़ना चाहिए मेरी ये बाद गर गर पहुँचाओगे आप एक-एक मतलाता को मिलोगे गर-गर जाकर के कमल के भूल पर बटन दबाने के लिए समझाओगे जादा से जादा लोग वोट करे इसके लिए महनत करोगे ठंड अगर आना शुरू भी हो जाए तो भी मतलान कम नहीं होगा इसकी चिंता करोगे अच्चा हर गर जाओगे तो यह बात बताओगे न कि मोदी जी सुजानपूर आये थे आप सबको मिलने के लिए आये थे लेकिन अगर आप नहीं आ पाए हो तो मोदी जी ने हर घर में हर परिवार में अपना प्रणाम पहुँचाया है मेरा प्रणाम पहुचाओगे हर घर में जाके बताओगे कि मोदी जी ने अपना प्रणाम पहुँचाया है पक्का पहुचाओगे बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोलिये भारत मासा की भारत मासा की भारत मासा की बहुत बहुत धन्यवाद